गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम आपके काव्यांजलि से काव्यांजलि का पवन दूतिका पाठ पढ़ाने जा रहे हैं। ये अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध द्वारा रचित प्रिय प्रवास हिंदी साहित्य में खड़ी बोली में लिखा गया प्रथम सफल महाकाव्य है, जिसका मूल आधार श्रीमद् भागवत का दसम स्कंद है, जिसमें कृष्ण जन्म से लेकर उनके यौवन, व्रज से ब्रज से मथुरा प्रवास आदि का वर्णन है। प्रिय प्रवास में कृष्ण कथा को दो भागों में वर्णित किया गया है। पहले से आठ सर्ग तक अक्रूर का ब्रज आगमन, कृष्ण का मथुरा गमन, कंस वध आदि का वर्णन किया गया है। जबकि नवें सर्ग से लेकर सत्रहवें सर्ग तक उद्धव द्वारा गोपिकाओं को ब्रह्म ज्ञान का संदेश, राधा के असाधारण स्वरूप एवं मानव हित के प्रति समर्पित भाव सहित अन्य लीलाओं का वर्णन किया गया है। पवन दूतिका इसी महाकाव्य का अंश है, जिसमें चिर वियोगिनी राधा की मार्मिक व्यंजना प्रस्तुत हुई है। यहाँ राधा ने पवन को दूती अर्थात संदेश वाहक बनाकर कृष्ण के पास भेजा है। इसमें राधा द्वारा अपनी विरह विरह अवस्था को प्रकट करने के लिए सटीक उपमान विधानों का चित्रण हरिऔध जी की सफल रचनाशीलता का उद्योतक है। बैठी खिन्ना यक दिवस वह गेह में थी अकेली, आके आँसू द्रग युगल में थे धरा को भिगोते।
एक दिन राधा जी घर में, यही मने होता है घर में घर में दुखित होकर के, खिन्न होकर के बैठी हुई थी अकेली। उनकी आँखों से द्रग युगल माने आँखों से आँसू जो हैं पृथ्वी को भिगो रहे थे। अर्थात वो इतना ज़्यादा रो रही थी कि उन, उसके उनके रोने से, उनके आंसुओं से धरती जो है वो भीग गई थी, गीली हो रही थी। आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंध को ले, प्रातः वाली सुपवन इसी काल वातायनों से। कहते हैं तभी सदन में अर्थात महल में सुगंधित सुगंधित फूलों की सुगंध से युक्त हवा जो झोंकों से आई पवन लेकर के आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंध को ले, प्रातः वाली सुपवन। प्रातःकालीन जो वायु है वो पुष्प के गंध से युक्त झरोखों से जो आई थी उस महल में प्रवेश किया। अर्थात उनका जो सदन था वो फूलों की गंध से भर गया। वातायनों मने होता है झरोखों से, खिड़कियों से। संतापों को विपुल बढ़ता देख के दुखिता हो धीरे बोली सदुख उससे श्रीमती राधिका यूँ। संताप, संतापों को विपुल बढ़ता देख, अर्थात दुख को बहुत अधिक बढ़ता हुआ देख करके अत्यंत दुखित होकर के वो श्रीमती राधिका अर्थात राधा जी जो है धीरे से उस पवन से बोली, प्यारी प्रातः पवन इतना क्यों मुझे है सताती, क्या तू भी कलुषित हुई काल की क्रूरता से?
राधिका जी ने कहा कि हे प्यारी प्रातःकालीन वायु, मुझे तुम क्यों इतना सताती हो? मैं तो वैसे ही दुखी हूँ। क्या तू भी कलुषित हो गई है? काल की क्रूरता से, काल की कठोरता से, समय की कठोरता से क्या तू भी दूषित हो गई है, कलुषित हो गई है? मेरे प्यारे नव जलद से, कंज से नेत्र वाले, जाके आए ना मधुबन से और न भेजा संदेशा। यहाँ पे राधा जी कृष्ण के विषय में बताती हैं कि वो कोई कैसे हैं। वो उस पवन से कहती हैं कि मेरे प्यारे, अर्थात मेरे प्रिय कृष्ण, नव जलद से, जो श्याम शरीर के हैं, जैसे बादल, जलद मने बादल, नया बादल हो, ऐसे श्याम रंग के हैं वो। कंज से नेत्र वाले, कमल के समान जिनके नेत्र हैं, ऐसे वो कृष्ण। एक बार जब मधुबन गए वो तो अभी वापस तब से आए नहीं हैं और न ही कोई संदेश मेरे नाम भेजा है। मैं रो रो के प्रिय विरह से बावली हो रही हूँ, जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तो सुना दे। हे पवन, मैं उनके विरह में रो रो करके पागल सी हो रही हूँ, बावली सी हो रही हूँ। अतः मेरी विनती है कि मेरे, मेरा ये सारा दुख, इस सारे दुख की कहानी मेरे श्याम को तो जाके सुना दे, बतला दे कि तुम्हारी राधा कितनी दुखित है तुम्हारे विरह में। ज्यों ही मेरा भवन तज, तू अल्प आगे बढ़ेगी, शोभा वाली सुखद कितनी मंजु कुंज मिलेंगी। वो कहती है पवन से, जैसे ही तू मेरा भवन छोड़ करके कुछ आगे बढ़ेगी, आगे जाएगी, सुख प्रदान करने वाली बहुत सारी सुंदर कुंजे कुंजे मिलेंगी।
कुंजे मने लताएँ, मंजू मने सुंदर सुंदर लताएँ तुम्हें मिलेंगी जो सुंदर होंगी और सुख प्रदान करने वाली होंगी। प्यारी छाया मृदुल स्वर से मोह लेगी तुझे वे। उनकी उन सुंदर कुंजों की, उन सुंदर लताओं की जो छाया है, वो अपने मीठे स्वर से तुझको अपनी ओर आकर्षित करेंगी, तुझको मोह लेंगी। तो भी मेरा दुख लख वहाँ जा न विश्राम लेना। फिर भी तो भी मेरा दुख सोच करके, मेरा, मेरे दुख का ध्यान करके तू वहाँ विश्राम न करने लगना, अपनी थकावट न दूर करने लगना और आगे बढ़ना। थोड़ा आगे सरस रव का धाम सतपुष्प वाला, अच्छे अच्छे बहुद्रुम लतावान सौंदर्यशाली। थोड़ा आगे, जब तू थोड़ा आगे बढ़ेगी, हे पवन, जब तुम थोड़ा आगे बढ़ोगी तो आगे सरस रव का धाम, मधुर ध्वनि वाला रव, उन्हें स्वर, सरस रव, मधुर ध्वनि का धाम और अच्छे फूलों वाला धाम मिलेगा। अच्छे अच्छे बहुद्रुम लतावान सौंदर्यशाली, जिस उस धाम में सौंदर्यशाली अर्थात बहुत ही सुंदर सुंदर लताओं से युक्त बहुत सारे अच्छे अच्छे वृक्ष होंगे। द्रुम मने वृक्ष वृक्ष में होंगे उस धाम में। प्यारा वृंद विपिन मन को मुग्धकारी मिलेगा। आना जाना इस विपिन से मुँह माना न होना। राधा जी कहती हैं, मन को मुग्ध कर लेने वाला, मुग्धकारी बने मुग्ध कर लेने वाला, प्यारा सुंदर वृंदा वृंदा विपिन का वृंदावन तुम्हें मिलेगा। वृंदावन तुम पहुँच जाओगी, वहाँ आना जाना वहाँ जरूर लेकिन उस विपिन से, उस वृंदावन से मोहित ना हो जाना, मंत्रमुग्ध मत हो जाना। जाते जाते अगर पथ में क्लांत कोई दिखावे तो जाके सन्निकट उसकी क्लांतियों को मिटाना। फिर वो कहती है कि अगर मार्ग में, तुम्हारे मार्ग में यदि कोई दुखित व्यक्ति, दुखित पथिक दिखाई देता है तो उसके पास जा कर के उसके क्लांत को, उसके दुखों को मिटा देना। धीरे धीरे परस करके गात उत्ताप खोना, सदगंधों से श्रमित जन को हर्षितों सा बनाना। उस उस दुखित पथिक के पास जाकर के और धीरे धीरे स्पर्श कर, परस मने स्पर्श कर, उसके शरीर को, उसके धीरे धीरे स्पर्श करके उसके शरीर के ताप को समाप्त करना, उसको खोना, अर्थात उसके शरीर के जलन को मिटा देना, शरीर की ताप को मिटाना, दूर करना। सदगंधों से श्रमित जन को हर्षितों सा बनाना। सुगंध से जो थकित थक गए हैं लो, लोग, सुगंध से, उस सुगंध वा, सुगंधित वातावरण से जो व्यक्ति थक गए हैं उनको आनंदित करना। लज्जाशील पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आए, होने देना विकृत वसना तो ना तू सुंदरी को। फिर पवन से राधा जी कह, कहती हैं कि यदि तुम्हारे मार्ग में कोई लज्जाशील कोई लज्जाशील यात्री महिला तुम्हें नज़र आती है, दिखाई देती है तो उसको तो उस सुंदरी को, उस सुंदर महिला को अपनी वस्त्र रहित उसको ना होने देना, अपनी हवा से उसको वस्त्र रहित ना होने देना। विकृत वसना तो ना तो सुंदरी को। विकृत माने रहित, वसना माने वस्त्र। वस्त्र से रहित उसको ना होने देना। जो थोड़ी सी श्रमित वह हो, गोद ले श्रांति खोना। और हे पवन, यदि वो थकित सी मालूम होती हो, यदि वो थक गई हो तो उसको अपनी गोद में लेकर के उसकी थकावट को दूर कर देना। होठों की और कमल मुख की म्लानताएँ मिटाना। उसके ओठ ओठों की और कमल मुख की, कमल रूपी मुख की मलिनता को मिटा देना, उसके मुरझाएपन को मिटा देना। कोई क्लांता कृषक ललना खेत में जो दिखाई, दिखावे, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना। कोई क्लांता कृषक, कोई दुखित किसान की ललना, कोई क्लांता कृषक ललना खेत में जो दिखा, दिखावे। कहते कोई किसान की महिला यदि खेत में दुखित दिखाई देती है, परेशान सी दिखाई देती है, कृषक बाला, कृषक ललना मने बाला, बालिका, किसान की बालिका, किसान की पुत्री यदि खेत में तुम्हें दिखाई देती है, जो क्लांत है, थकित है, उसको उसके पास जाकर धीरे धीरे स्पर्श करके उसको, उसके क्लांतियों को मिटाना, उसकी थकावट को मिटाना। जाता कोई जलद यदि हो व्योम में तो उसे ला छाया द्वारा सुखित करना, तप्त भूतांगना।
और फिर पवन से वो आग्रह करती हैं राधा जी कि यदि कोई व्योम में, व्योम माने आकाश में, कोई बादल जा रहा जा रहा हो तो उसकी छाया से, धूप से जो संतप्त स्त्री हो, उसको सुखित करना, उसकी छाया से उसको सुखित कर देना, सुख प्रदान करना। जो स्त्री धूप के तपन से झुलसी हुई हो, उसको उस जलद की, उस बादल की छाया से सुख प्रदान करना। जाते जाते पहुँच मथुरा धाम में उत्सुका हो, न्यारी शोभा वर नगर की देखना मुग्ध होना। इसके पश्चात वो राधा जी पवन से कहती हैं कि तुम मथुरा धाम में पहुँच जाओगी और वहाँ जा कर के वहाँ की सुंदरता को देख करके तुम मुग्ध ना हो जाना। मथुरा नगरी का वर्णन करती हुई कहती हैं, जाते जाते पहुँच मथुरा धाम में उत्सुका हो, न्यारी शोभा वर नगर की देखना मुग्ध होना। तू होवेगी चकित लख के मेरु से मंदिरों को, आभा वाले कलश जिनके दूसरे अर्क से हैं। वो मथुरा का, मथुरा की सुंदरता का वर्णन करते हुए कहती हैं कि जब तुम मथुरा धाम में पहुंचोगी तो तुम्हें बहुत उत्सुकता होगी उस नगरी को देखने की। उस श्रेष्ठ नगरी की, श्रेष्ठ नगर की न्यारी शोभा को, अनोखी शोभा को देख करके मुग्ध हो जाओगी। तू होगी, होवेगी चकित लख के मेरु से मंदिरों को।
जहाँ मेरु पर्वत के समान ऊँचे ऊँचे मंदिर दिखाई देंगे तुम्हें और उसके ऊपर कांति युक्त कलश, चमकीले आभा वाले माने चमकीले कलश होंगे जो दूसरे सूर्य के समान दिखाई देते होंगे, प्रतीत होंगे। तू होवे कि चकित लग के मेरु से मंदिरों को आभा वाले कलश जिनके दूसरे अर्क से हैं। मेरु के समान ऊँचे ऊँचे बड़े बड़े मंदिरों को देख करके तू चकित हो जाएगी और जिसके ऊपर कलश लगे होंगे, जो चमकीले होंगे, वो ऐसे प्रतीत होते हैं जैसे सूर्य हैं सूर्य हैं। देखे पूजा समय मथुरा मंदिरों मध्य जाना, नाना वाद्यों मधुर स्वर की मुग्धता को बढ़ाना। पूजा के समय मथुरा के मंदिरों मंदिरों के अंदर जाना, वहाँ जाकर के नाना वाद्यों, नाना प्रकार, विभिन्न प्रकार के वाद्य यंत्र अर्थात बाजे, बाजों की मधुर स्वर की मुग्धता को बढ़ा देना, उनकी मधुरता को बढ़ा देना। किंवा किंवा माने अथवा, लेके रुचिर तरु के शब्दकारी फलों को, अथवा मधुर ध्वनि के शब्दकारी जो शब्द प्रदान करते हैं ऐसे फलों को लेकर के धीरे धीरे मधुर रव से, मीठे ध्वनि से मुग्ध हो करके बजाना। अर्थात शब्दकारी फल, शब्द का, शब्दकारी फलों का तात्पर्य है कि जो फलों को हिला हिला करके मधुर ध्वनि करना, वृक्षों के वृक्षों के फलों को हिला हिला करके जो है उन सुंदर मधुर ध्वनि करना।
मुग्ध होकर के उनको बजाना, अपनी हवा से उनको बजाना और अपने पूर्ण मनोयोग से योगदान देना। कहने का तात्पर्य है, कवि कहना चाहता है इस इस पर, इस खंड में, इस पद में कि विविध प्रकार के तरह तरह के वाद्य यंत्र, यंत्रों के सुमधुर स्वरों के बीच तुम मधुर ध्वनि करते हुए तुम भी उस पूजा में मुग्ध होकर के बजाना और अपने पूर्ण मनोयोग से योगदान देना। तू देखेगी जलद तन को जा, वहीं तदगता हो, होंगे लोने नयन उनके ज्योति उत्कीर्णकारी। जलद तन, बादलों के समान शरीर वाले, अर्थात श्यामल शरीर वाले श्री कृष्ण। तो वहाँ जाकर के बादलों के समान शरीर वाले, श्यामल शरीर वाले श्री कृष्ण को देखेगी तल्लीन होकर के, तदगता मने तल्लीन होकर के उनको देखेगी। होंगे लोने नयन उनके ज्योति उत्कीर्णकारी। कहते हैं उनके लोने मने सलोने नेत्र जो हैं, होंगे लोने नयन उनके ज्योति उत्कीर्णकारी और प्रकाश बिखेरने वाले, उत्कीर्णकारी मने प्रकाश बिखेरने वाले, ज्योति मने प्रकाश, उत्कीर्णकारी मने बिखेरने वाले नेत्र होंगे, सुंदर नेत्र होंगे। मुद्रा होगी वरवदन की, मूर्ति सी सौम्यता की। और भाव भंगिया, मुद्रा मने भाव भंगिमा वरवदन की, श्रेष्ठ शरीर की जो भाव भंगी भंगिमा होगी वो सौम्यकारी मूर्ति जैसी लगती होगी। सीधे साधे वचन उनके सिक्त होंगे सुधा से। उनके वचन जो हैं वो सरल सीधे, जो अमृतमय, अमृत से सने हुए होंगे, सिक्त माने सींचे हुए होंगे।
नीले फूले कमल दल की गात की श्यामता है। पीला प्यारा वसन कट में पहनते हैं फबीला। कहते हैं, शरीर की श्यामता जो है नीले फूले खिले हुए कमल दल के समान होगी। कमल की पंखुड़ी के समान उनके शरीर की श्यामता होगी। पीला प्यारा वसन होगा और उस पर उन्होंने पीला सुंदर वस्त्र होगा और कट में पहनते हैं फबीला। पीला प्यारा वसन कट में पहनते हैं फबीला। उन्होंने अपने कमर में, कटी माने कमर में आकर्षक पीले रंग का वस्त्र बाँध रखा होगा। छूटी काली अलक मुख की कांति को है बढ़ाती। अलक मने होते हैं बाल। छूटी काली अलक मुख की कांति को है बढ़ाती। और कहते हैं कि उनके जो काले काले बाल हैं, काली लटा ल, लटे जो हैं, उनकी मुख के शोभा को और ज़्यादा बढ़ाती हैं। सद वस्त्रों में वो नवल तन की फूटती सी प्रभा है। सदवस्त्र माने सुंदर वस्त्र। सुंदर वस्त्रों में वो नवीन तन, जो नया शरीर उनका नया नया सा लग रहा है, उससे ऐसा लगता है, लगेगा तुम्हें पवन कि जैसे कांति फूट पड़ी हो, उस शरीर से कांति फूट पड़ी हो, बहुत ही सजीले और सुंदर लग रहे होंगे। बहुत ही मनोरम चित्र राधा जी ने पवन के समक्ष श्री कृष्ण का मनोरम चित्र, मनोरम छवि का वर्णन किया है इस पद में। बस आज का पाठ बच्चों इतना ही रखते हैं और न अगले दिन यहीं से क्रमशः शुरू किया जाएगा। धन्यवाद बच्चों।